So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Realme डिवाइस में नो रजिस्टर्ड ऑन नेटवर्क का आपको एरर आता है तो इसके रीजंस क्या है और इसके सॉल्यूशंस क्या है, पूरा डिटेल में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ओके, और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो देखिए, पहले बात करते हैं इसके रीजंस के बारे में। दो रीजंस हो सकते हैं। पहला रीज़न तो ये कि अगर आपका सिम कार्ड एक्टिवेट नहीं हुआ है, जैसे अगर कोई नया सिम कार्ड है, अगर वो चालू नहीं हुआ, एक्टिवेट नहीं हुआ है, तो आपको इस टाइप का एरर देखने को मिलता है। तो उसका तो सॉल्यूशन यही है कि आपको सबसे पहले सिम कार्ड को एक्टिवेट करना है, तब जाके ये आपकी प्रॉब्लम ठीक होगी। सेकंड, अगर आपका सिम कार्ड पुराना है, ऑलरेडी आप इसे यूज़ कर चुके हैं, बट फिर अचानक से इस टाइप का एरर आता है, तो सो सिंपल आपको सेटिंग्स में जाने के बाद जो है एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आप थोड़ा स्क्रॉल करें, बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करें, ठीक है। देन आपको रीसेट फ़ोन पे क्लिक करना है और आपको पहला ऑप्शन शो करेगा रीसेट नेटवर्क का सेटिंग्स का। तो सिंपल आपको अपने Realme डिवाइस के जो नेटवर्क का सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना होगा। जैसे आप इसे रीसेट करेंगे, आपका जो भी सिम कार्ड में प्रॉब्लम आ रहा था वो ठीक हो जाएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। इसमें आपके स्टोरेज का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.